हे गाइस एशिन कबटी चैंपियंशिप 2023 का दे वन पुरी तरह कम्पलीट हो चुका है एंड इस डो में डे वन का रिजल्ट हाइलाइट यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हो कौन से टीम मुकाबला जीती है एंड इंडिया के मैचेस में कौन-कौन से प्लियर ने अच्छा परफोर्मेंस दिखाया है कितने पॉइंट स्कोर किये सब कुछ आपको इस डो में जानने को मिल जाएगा एंड कहाँ पे लाइव टलीकास्ट हुआ तब वो भी मैं आपको बताने वाला हो तो वीडियो बहुत इंटरस्टिंग होने वाला है वीडियो को एंड तक जहो देखेगा एंड से पहले आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटफट चैनल को सब्सक्राइब कर लो एनिवेज आते हैं सबसे पहले डे वन के शिड्डूल पे तो आज के दिन टूटल चार मैचेस खेले गेते पहला मुकाबला चाइनीज ट्राइब वसिस इरान के बीच में हुआ था दूसरा मुकाबला कोरिया वसिस इंडिया के बीच में था तीसरा मुकाबला जापान वसिस होंकों के बीच में था एद वहीं पे चौथा मुकाबला Chinese Type E versus इंडिया के बीच में खेला गया था बढ़ते सबसे पहले मैच की तरफ तो सबसे पहला मुकाबला Chinese Type E and Iran के बीच में खेला गया था फर्स्ट हाफ एक हिसाफ से देखा जाए तो बहुत ही क्लोस गया था जहाँ पे इरान की यंग्स्टर्स टीम में अच्छा परफॉर्म करी रहे थी लेकिन चाइनीज ट्राइपी भी अच्छा फाइट बेक दे रहे थी लेकिन जैसी सेकेंड हाफ सुरुवात हुआ चाइनीज ट्राइपी का परफॉर्मेंस बहुत ही डाउन हुआ और इरान की टीम ने एक हिसाफ से पूरी तरह गेम में डोमिनेंस मचा दिया था और फुल टाइम स्कोर की बात कि जाए तो फुल टाइम स्कोर में चाइनीज ट्राइपी का 28 पॉंट्स था और वहीं पे इरान का 52 पॉंट्स था और जो मुकाबला है वो यहाँ पे इरान की टीम 24 पॉंट्स के साथ जीत गई बढ़ते दूसरे मुकाबले की तरफ तो दूसरा मुकाबला साथ कोरिया वसीज इंडिया की बीच में खेला गया था पहले हाप की बात किज़े तो पहले हाप में इंडिया की टीम ने बहुत चा पफॉंच दिखाया एंड साउथ कोरिया को पॉइंट्स लेने का मौका थोड़ा भी नहीं दिया पवन कुमार सरावत अचा केल रहे थे सुर्जीज सिंग बार बार टेकल कर रहे थे असलम इनामदार भी बहुत चा पफॉर्मेंस दिखा रहे थे नितिन रावल जो ही यहाँ पे विशाल भारदवाज की जगह पे थे वो भी बहुत चा पफॉर्मेंस दिखा रहे थे और ओवरल देखा जाए तो टीम इंडिया हाफ टाइम तकी नहीं पुल टाइम तकी काफी अचा पफॉर्मेंस दिखा है फुल टाइम स्कोर की बात की जाए तो कोरिया का 13 पॉंट्स थे और वहीं पे इंडिया का 76 पॉंट्स था और यह मुकाबला इंडिया की टीम टोटल 63 पॉंट्स के साथ जीत गई पफॉर्मेंस की बात की जाए तो पवन कुमार सहरावत को 5 रेट पॉंट्स एक टेकल पॉंट्स मिला अरजुन देशवाल को 6 रेट पॉंट्स दो टेकल पॉंट्स नवीन कुमार को 2 रेट पॉंट्स मिले सुर्जिस सिंग को 7 टेकल पॉंट्स नितियस कुमार को 3 टेकल पॉंट्स असलम इनामदार ने सुपर टेंजडा नितिन रावल को 3 टेकल पॉइंट्स मिला सचिन तनवर को 8 रेट पॉइंट्स मोहित गोयत को यहाँ पे 4 रेट पॉइंट्स दो टेकल पॉइंट्स एन विसाल भारदवाज को 2 टेकल पॉइंट्स इस मुकाबले में मिला है तो ओवरोल टीम मिलें काफी अच्छा मुकाबला था और बढ़ते तीसरे मुकाबले की तरफ तो तीसरा मुकाबला जापान वसी होंकों के बीच में खेला गया था पहले हाप के बात की जाए तो पूरी तरह बन साइडेड मैस था जहाँ पे जापान के पास 34 पॉइंट थे एंड होंग कोंग के पास 4 पॉइंट थे तो जापान की टीम काफी अचा परफोर्मेंस दिखाई एंड जो ये परफोर्मेंस है फुल टाइम तक वैसा ही रहा फुल टाइपी वर्सिस इंडिया के बीच में खेला गया था एंड ये मुकाबले की बात की जाए तो ये मुकाबला का फर्स्ट हाप तोड़ा टफ था वेकॉस यहां पे चाइनीज टाइपी ने काफी अच्छा कॉम्पेटिशन दिया था जहां पे चाइनीज टाइपी के 12 पॉ टाइपी का 19 पॉइंडिया का 53 पॉइंड ये मुकाबला इंडिया के टीम 34 पॉइंट के साथ जीत गए परफॉमेंस की बात की जाए तो पवन सहरावात ने 8 रेट पॉइंट स्कोर किये अरजुन देश्वान ने 3 रेट पॉइंट नवीन कुमार 3 रेट पॉइंट करके ब टैकल पॉइंट मिला तो ओवरॉल देखा जाए तो अच्छा परफॉमेंस टीम इंडिया ने सेकेंड मुकाबली में भी दिखाया था एंड ये है डे वन का पूरा रिजल्ट हाइलाइट एंड बढ़ते डे टू की तरफ तो डे टू भी सिमिर वैसी रहने वाला है सबसे मुकाबला कोरिया वसिस इरान के बीच में होने वाला है तो डूटल पांच मैचेस खेले जाएगे डे टू में आप कौन से मैच के लिए जड़ा एक्साइट हो कॉमेंट का के ज़रू बताएगा एंड इसे के साथ वीड़ो को एंड करते वीड़ो आपको अच्छे लगी इस वीड़ो को लाइक कर दीजे सायर कर दीजे चैनल को आपने अभी तक सबस्क्राइब नहीं किया तो मैक्स और चानल को भी सबस्क्राइब कर लिजेगा उम्मिद आपको अच्छे लगी की मलते हैं कौन हैं इंटरस्टिंग उड़े के साथ अब तक लिए थैंकियो पूर आचिंग गाइस गुड़ बाई